jivya amrit बनाने की प्रक्रिया ने एक नया आयाम स्थापित किया है। इसमें गोबर, गौमूत्र और बेसन का उपयोग होता है, जो न केवल सरल है, बल्कि किसानों के लिए बेहद उपयोगी भी। यह एक ऐसी विधि है जिससे किसान अपने खेतों में प्राकृतिक संतुलन को बनाए रखते हुए उत्पादन कर सकते हैं। जैसे ही किसान jivya amrit का उपयोग करते हैं, भूमि में जीवाणुओं की संख्या में वृद्धि होती है। यह एक सकारात्मक बदलाव है, जिसके परिणामस्वरूप फसलों की गुणवत्ता में उल्लेखनीय सुधार होता है। ये सभी फायदे प्राकृतिक कृषि के विशेष लाभों में से है, जो हमें सिखाते हैं कि प्रकृति के साथ चलने में ही हमारी भलाई है। इसके अलावा, जब jivya amrit को सिंचाई के पानी में मिलाया जाता है, तो यह खेतों में रासायनिक और जैविक गुणों को बढ़ाता है। यह किसानों के लिए एक लाभकारी विधि बन जाती है, जिससे फसलों की वृद्धि और गुणवत्ता में सुधार संभव हो पाता है। jivya amrit का उपयोग मिट्टी की सेहत को बेहतर बनाता है, जिससे फसलें अधिक स्वस्थ और प्रचुर मात्रा में होती है। वास्तव में यह प्राकृतिक कृषि की एक महत्वपूर्ण विशेषता है, जो खेती के ताने बाने को और मजबूत बनाती है। बीजामृत की शक्ति को भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। यह बीजों को रोगों से बचाने में मदद करता है और उनकी अंकुरण क्षमता को बढ़ाता है। एक रात रखने पर यह बीजों के लिए तैयार होता है, जिससे किसान बेहतर फसल की उम्मीद कर सकते हैं। फसल अवशेषों का उद्देश्य भूमि में नमी बनाए रखना है, जो जल की खपत को कम करता है। यह एक स्थायी कृषि का आधार तैयार करता है, जो कृषि में स्थिरता और उत्पादकता को बढ़ाने में मदद करता है। इस प्रक्रिया में हवा और नमी का संतुलन बनाए रखना अत्यंत महत्वपूर्ण है। इससे न केवल भूमि की गुणवत्ता में सुधार होता है, बल्कि फसलें भी स्वस्थ और समृद्ध रूप में बढ़ती है। प्राकृतिक कृषि विधि के माध्यम से कीटों और बीमारियों का नियंत्रण प्रभावी रूप से किया जा सकता है। स्थानीय वनस्पति और अन्य साधनों का उपयोग करके यह संभव हो पाता है, जिससे खेती की लागत घटती है और परिणाम बेहतर होते हैं। इस विधि के जरिए किसानों को सस्ती और प्रभावी कीटनाशक तैयार करने की तकनीक मिलती है। यह न केवल उत्पादन लागत में कमी लाता है, बल्कि फसलों की गुणवत्ता को भी अद्भुत तरीके से सुधारता है। गुजरात के डांग जिले को प्राकृतिक खेती जिला घोषित किया गया है। यहाँ के किसान इस विधि को अपनाकर अपने जीवन में सकारात्मक बदलाव ला रहे हैं। यह एक प्रेरणा है जो इंगित करती है कि सही दिशा में किए गए प्रयास कितने लाभदायक हो सकते हैं। प्राकृतिक खेती से न केवल खर्च में कमी आई है, बल्कि किसानों की आय में भी वृद्धि हो रही है। यह आर्थिक दृष्टि से उन्हें मजबूत बनाता है और आत्मनिर्भरता की ओर एक महत्वपूर्ण कदम बढ़ाता है। अंत में, इस विधि से खेती की गुणवत्ता में सुधार हुआ है, जिससे फसलों का उत्पादन न सिर्फ बेहतर हुआ है, बल्कि स्वास्थ्यवर्धक भी बना है। यह हमें याद दिलाता है कि जब हम प्रकृति के साथ चलते हैं, तो हर कदम हमें सफलता की ओर ले जाता है।